दोस्तों सुबमन गिल इंगलिस में काफी कमजोर थे अपने एक इंटर्विव के दवरान सुबमन गिल ने अपनी दिल की बात बताई सुबमन गिल ने पिछले कुछ महिनों में अपने सांदार बल्ले बाजी से लोगों को अपनी ओरा कर सित किया है और अब उन्होंने दुनिया को ये बता दिया है कि वो अंतर राष्टिय क्रिकेट पर राच करने के लिए तैयार है वन डे और टेस्ट फॉर्मेट में गिल ये साबित कर चुके हैं कि वो क्या कर सकते हैं लेकिन वहीं T20 फॉर्मेट में उनकी जगह को लेकर सवाल उठ रहे थे उन्होंने उस फॉर्मेट में भी सांदार सतक लगा कर अपने आलोचकों की बॉलती बंद कर दी है जी हाँ हाली में न्यूजिलेंड की खिलाब तीसरे वा आखरी T20 मैच में सुबमन गिल ने धमाकेदार सतक लगा कर रिकोर्ड्स की लाइने लगा दी है अब ऐसा लग रहा है कि वो T20 फॉर्मेट में भी टीम इंडिया के लिए ओपनिंग करने के लिए तैयार है गिल इस समय धमाके पर धमाका कर रहे हैं और हर कोई उनके अलावा किसी और टॉपिक पर बात ही नहीं कर रहा है हलाकि इसी बीच सोसल मीडिया पर एक वीडियो काफी वाइरल हो रहा है जिसमें सुबमन गिल के साथ एक्टर जसी गिल नजर आ रहे हैं इस वीडियो में सुबमन गिल अपनी इंगलिस को लेकर बात कर रहे थे और बता रहे थी कि वो कई बार ये तक सोंचते थी कि अपने खेल में परफॉर्म ना ही करें ताकि उन्हें आखिर में इंगलिस में इंटर्विव ना देना पड़े सुबमन कहते हैं जब आप बाहर जाने लगते हैं लग लग लोगों से मिलते जुलते हैं तो आपकी इंगलिस सुधर जाती है वहीं सुपमन कहते हैं मेरी इंगलिस अंडर 19 में ठीक ठाक थी और सुरू सुरू में तो इंटर्वियू की बारी आती थी तो ऐसा लगता था कि परफॉर्म ना ही करूँ प्रॉबलम ये होती थी कि अगर आप अच्छी इंगलिस भी बोलते हो लेकिन आप अपनी टीम के साथियों के लिए अच्छी नहीं बोल रहे हो उनको तो मजाक उडा नहीं है उनके लिए मैज जीत गए वो जरूरी नहीं है वो तो बस इंटर्वियू में उसे एक गलती का इ करता था लेकिन अब मेरी इंगलिस लोगों के साथ इंटर्वियू देने से डर नहीं लगता